आज की वीडियो में हम सीखेंगे ब्यूटीफुल rasmalai cake को बनाना, उसके साथ देखेंगे एक बर्थडे टॉपर बनाना फॉन्डेंट के साथ। तो हाय गाइस, मैं हूँ तृप्ति और आप देख रहे हो Trupti'sTastysweetzncakes। अगर वीडियो अच्छा लगे तो LIKE दीजिए, चैनल में पहली बार हो तो SUBSCRIBE कर लीजिए। So without wasting any time चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर non dairy whipping cream लिया है अराउंड दो कप, और उसको व्हिप करने के लिए मैं रख दूँगी। वैसे मैं मेजर नहीं करती कितना क्रीम लेना है, आ, क्योंकि इतना बनाने के बाद उतना तो अंदाज़ा हो जाता है कितना क्रीम लगेगा एक cake को बनाने में। तो ये वन किलो का cake बनेगा, तो मैंने एक एट इंच का cake जो पैन है उसमें एक स्पॉन्ज को बेक करके रखा है। तो जिस दिन मैं cake स्पॉन्ज बेक कर रही थी ना, उस दिन बहुत सारे दूसरे भी स्पॉन्ज बेक होने थे, तो ये cake ना मेरा जो ओवन का हॉट स्पॉट होता है वहाँ पे रह गया था, थोड़ा सा ओवर बेक हो गया है। तो not to worry, वो हम लोग बाद में एडजस्ट कर लेंगे। कैसे कि क्या कर रही हूँ मैं आगे आपको दिखाऊंगी। तो टॉप क्रस्ट हटाने के बाद इसको थ्री लेयर्स में मैंने कट कर लिया है। और ये है rasmalai के पीसेस, जिसका रेसिपी मेरे चैनल पे ऑलरेडी है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप चेक कर सकते हो। एक cake बोर्ड लिया है और उसके ऊपर थोड़ा सा क्रीम अप्लाई किया है, जिससे कि cake आप जब एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसपोर्ट करोगे ना तो मूव नहीं होगा और सिक्योर रहेगा। तो cake बोर्ड के ऊपर एक cake लेयर मैंने प्लेस किया और जो rasmalai का जो ग्रेवी रहता है ना उससे मैंने cake को सोक किया है। तो बहुत अच्छे से सोक करना है, ये एकदम जो रबड़ी एकदम डिलीशियस सा ग्रेवी होता है ना वो है। तो ये रेसिपी अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा ना तो जाके प्लीज़ देख लीजिए, बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है मेरा rasmalai का। तो अब cake को लेयर करेंगे क्रीम से। तो क्रीम को मैंने एक पाइपिंग बैग में ले लिया है और cake के ऊपर मैंने स्प्रेड किया है। तो बहुत थिक लेयर नहीं स्प्रेड करूँगी, पतला सा लेयर क्रीम का रहेगा, क्योंकि बहुत क्रीम फिर अच्छा नहीं लगता है। और उसके ऊपर वही rasmalai में ना जो रबड़ी रहता है उसको मैंने एक लेयर प्लेस किया और उसके ऊपर खूब सारा rasmalai के पीसेस मैंने ऐड किया है। क्योंकि rasmalai cake है तो उसमें कंजूसी मत करिए, फिर वो cake में आपका टेस्ट नहीं आएगा। मैं जैसे हमेशा बोलती हूँ, भले ही आप प्राइसिंग अकॉर्डिंगली करो, बट cake का टेस्ट में कभी भी कंप्रोमाइज़ मत करिए। अब सेकंड लेयर प्लेस करेंगे और जो भी गैप्स रहेगा उसको फिल कर लेंगे और इसको भी सोक करेंगे और क्रीम का जो लेयर देंगे और rasmalai प्लेस करेंगे, ठीक है। अब इसके ऊपर थर्ड लेयर प्लेस करेंगे और जैसे कि मैंने बताया था, ये जो स्पॉन्ज जब बेक कर रही थी, शायद ये मेरा ओवन का जो हॉट स्पॉट है वहाँ पे रह गया होगा, इसके लिए थोड़ा ब्राउन ज़्यादा हो गया है। तो ये जो टॉप का जो ब्राउन हुआ है ना, इसको भी हम निकाल देंगे, क्योंकि ये भी अगर cake में जाएगा ना तो फिर खाने में मज़ा नहीं आएगा। तो ये सब छोटी-छोटी बात का ना ज़रूर ध्यान रखिए। अभी आप पूछोगे हॉटस्पॉट क्या होता है कि हर ओवन में ना एक पॉइंट रहता है जिसमें थोड़ा सा ब्राउनिंग इफेक्ट ज़्यादा होता है, हीट ज़्यादा होता है, तो वो जगह पे अगर आप कोई भी चीज़ बेक करें तो थोड़ा जल्दी ब्राउन हो जाता है। ओके, तो इसको भी अभी सोक करेंगे सेम rasmalai के जो ग्रेवी है। सोक करने के बाद साइड्स को थोड़ा सा स्मूथन कर लेंगे और टॉप में और थोड़ा सा क्रीम दे के इसका जो क्रम कोटिंग कर लेंगे। क्रम कोटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, जिससे कि सारे क्रम सेटल होते हैं और फाइनल फ्रॉस्टिंग में विजिबल नहीं होता है और क्लियर एंड नीट फिनिश आता है cake में। गाइज मैंने प्राइसिंग के ऊपर वीडियो बना के रखा है, आप प्लीज़ उसको देख लीजिए, क्योंकि मेरे हर वीडियो के नीचे ना एक दो COMMENT हमेशा रहता है कि ये चीज़ का प्राइस कितना है, ये cake का प्राइस कितना है, इसको कितने में बेचें एटसेट्रा। तो आप वो वीडियो देखिए और अपना प्राइसिंग ना आप खुद ही कैलकुलेट करिए। मैंने बहुत ही डिटेल में बताया कि कैसे आप अपना खुद का प्राइस खुद निकाल सकते हो। किसी और का प्राइस मैं जितना रेट में बेचूंगी या फिर मैं जितना रेट में अपना cake को दूंगी, not necessary आप भी उतने रेट में दोगे, क्योंकि सब जगह ना डिफरेंट होता है। बहुत कुछ डिटेल में जाता है कि cake को कितने में या फिर कोई भी प्रोडक्ट को आप कितने में सेल करोगे। तो प्लीज़ वो वीडियो देख लीजिए, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो मैंने क्रीम अप्लाई कर दिया है एक पाइपिंग बैग के हेल्प से और इसको अब स्प्रेड कर रही हूँ। तो धीरे धीरे स्प्रेड करना है, एक स्क्रैपर की हेल्प से पहले साइड को स्मूथन करेंगे। वैसे ये cake को बहुत स्मूथन करने का ज़रूरत नहीं है, डिज़ाइन वैसा है, बट मैंने जैसे बताया मुझे स्मूथन cake में काम करना अच्छा लगता है, मुझे cake में फिनिशिंग चाहिए, चाहे वो डिज़ाइन में कवर अप क्यों ना हो जाए। ओके, सो टॉप पार्ट को अगेन मैंने एक ओ एच पी सीट के हेल्प से थोड़ा सा स्मूथन कर लिया और प्रैक्टिस से ही ये आएगा, एक cake में दो cake में वैसा नहीं होगा। अब पैलेट नाइफ के हेल्प से ऊपर ही मैंने एक ऐसा डिज़ाइन दे दिया है, ये बहुत सुंदर दिखता है। अब मैंने क्या किया है, एक ओपन स्टार टिप नोज़ल लिया है बड़ा वाला, और ऐसे साइड में ना सेल डिज़ाइन बनाएंगे तो आपको प्रेस करना है then release करना है। और आप जब प्रेस कर रहे हो ना, वो प्रेशर आपका हर जो डिज़ाइन बनाओगे इक्वल होना चाहिए। अगर कहीं पे ज़्यादा प्रेस कर दोगे तो बड़ा से दिखेगा, कम करोगे तो छोटा। तो इक्वल प्रेशर आना बहुत ज़रूरी है आपका डिज़ाइन एक जैसा दिखने के लिए। यहाँ पर अगेन मैंने rasmalai लिया है और उसको ना ऐसा स्लाइस में कट कर लिया है। ओके, और ये cake के ऊपर अभी प्लेस करेंगे ऐसे राउंड में। बिलीव मी गाइस, ये cake के लिए मुझे बहुत ही अच्छा फीडबैक आया था मेरे क्लाइंट से, तो इसको एक बार आप ज़रूर ट्राई करिए। और सिंस ये एक rasmalai cake है, इसको थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स के साथ और डेकोरेट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर पिस्ताशियो लिया है, आमंड्स लिया है और उसको स्लाइसेस में कट कर लिया है, और रोज़ पेटल लिया है, सिल्वर वर्क लिया है और साइड्स में इसको डेकोरेट कर लिया। टॉप पार्ट में भी थोड़ा सा मैंने डेकोरेट किया है। अब ये cake के ऊपर ना एक बर्थडे का मुझे फॉन्डेंट से टॉपर प्लेस करना है, तो जिसके लिए थोड़ा सा फॉन्डेंट लिया है उसको रोल कर लेंगे। फॉन्डेंट को कभी भी फ्रिज में नहीं स्टोर करना है, हमेशा बाहर रूम टेम्परेचर में रहना है, एयरटाइट कंटेनर में रहेगा और क्लिंग रैप करके रखना है। तो ऐसे ना इम्प्रेशन वाला आपको मोल्ड मार्केट में बहुत ईजिली मिल जाता है, हैप्पी बर्थडे का, हैप्पी एनिवर्सरी का। उसको ये फॉन्डेंट के ऊपर प्रेस कर लेंगे। प्रेस करने के बाद आप देख सकते हो ऐसे इम्प्रेशन आ जाएगा। अब इसको कोई भी आप ढक्कन ले लीजिए या फिर कुकी कटर आपके पास है वो ले लीजिए और उसका सर्कल में कट कर लीजिए, जिससे कि वो नीट दिखेगा। तो कट करने के बाद जो एक्स्ट्रा फॉन्डेंट है उसको आप रिमूव कर देना है।
और जैसे आप देख सकते हो इम्प्रेशन बहुत अच्छे से बन गए। इसको थोड़ा सा हाईलाइट करना है, तो हाईलाइट करने के लिए मैंने क्या किया है, गोल्ड लस्टर डस्ट लिया है और उसमें थोड़ा सा इवापोरेक्स ऐड करके जो हैप्पी बर्थडे लिखा हुआ है ना उसके ऊपर मैं अगेन एक जो ब्रश से लिख रही हूँ। अगर आपके पास लस्टर डस्ट नहीं है तो जेल कलर लीजिए, आपका जो भी मनपसंद कलर है उसको थोड़ा सा डाइल्यूट करिए इवापोरेक्स से और अगेन ऐसे लिख दीजिए। इससे ना वो बहुत हाईलाइटेड होकर दिखता है। और इसको cake के ऊपर प्लेस करेंगे कभी जब डिलीवरी करना होता है, उससे पहले मत करिए क्योंकि फ्रिज में रखेंगे तो वो ख़राब हो जाता है, जैसे कि मैंने बताया फॉन्डेंट को। तो rasmalai cake रेडी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। So till you meet next time, bye, take care, spread happiness around the world.